Hello everyone, welcome back to competition community और आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं क्योंकि भारत जीत चुका है saff championship 2023। ये saff championship क्या होता है, कौन-कौन से देश इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, भारत कितने बार इसका विजेता बन चुका है, होस्ट कौन सी कंट्री ने किया था, कहां पर इसका आयोजन किया गया था, कौन सी वो जगह थी और कैसे भारत चैंपियन बना, इन सब के बारे में हम वन बाय वन यहां पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे कि ये saff championship होता क्या है और कौन से गेम में इसको खेला जाता है। तो यार सिंपल सी बात है, एस ए डबल एफ इसका फुल फॉर्म आप सभी को पता होना चाहिए। एस से हो जाएगा आपका साउथ, ए से हो जाएगा एशिया, एफ से फुटबॉल और फेडरेशन। जैसे आप सभी को पता है कि फीफा जो होता है वो विश्व स्तर पर जितने भी फुटबॉल टूर्नामेंट्स होते हैं उसका एक नियंत्रण करती है, उसको वो संचालित करती है। वैसे यहां पर जो दक्षिण एशियाई देश हैं, है ना, उनके खेलों का जो संचालन किया जाता है वो किसके द्वारा किया जाता है, saff के द्वारा। और इन आपस में जो टीम हिस्सा लेती हैं और पार्टिसिपेट करती हैं, इनके बीच जो गेम का आयोजन होता है प्रत्येक दो या फिर तीन वर्ष में। एक्चुअली इनके ईयर का जो है वो डिसाइड नहीं है, क्योंकि देखिए लास्ट 2018 में, 2018 के बाद फिर 2021 और 21 के बाद फिर अभी 23 में यहाँ पर हुआ, ठीक है। तो जब इन अंतरालों में यह गेम होता है उसको हम लोग saff championship के रूप में हम लोग यहां पर जानते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्ष 2021 2021 का भी चैंपियन भारत ही था। तो देखिए प्रश्न जो है आप लोगों को याद रखने जी, जनरली होता यह है कि जो रिसेंट में जो है या फिर जो हम बातें कर रहे हैं कि भारत ने चैंपियनशिप जीता, किसको हराया एंड ऑल, केवल उतना याद नहीं रखने, उसके आसपास की चीजें भी आपको याद रखनी है क्योंकि एग्जाम में वो सब चीज आपको पूछी जाती है। तो 2021 में जो है भारत विजेता बना था। 2023 में अगेन भारत क्या हो गया, विजेता बना, ठीक है ना। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट, भारत विजेता बन रहा है तो हराया किसको जी, तो इसने हराया जो है, डिफीट किया जो है कुवैत को किया है। किसको किया है, कुवैत को किया है। आप सभी को पता होगा कि ये कुवैत जो है एक आपकी अरब कंट्रीज के अंतर्गत आती है और तेल के लिए काफी ज्यादा फेमस ये भी नेशन जो है। ये कुवैत को हराया सर, कैसे हराया, देखिए पहले इन दोनों के बीच जो गेम हुआ उसमें एक और एक की बराबरी थी। ध्यान से समझिएगा, एक एक जो क्रोनोलॉजी यहां पर मैं बताने जा रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है। फुटबॉल जब टूर्नामेंट होता है, फुटबॉल जब गेम होता है, तो इनको समय दिया जाता है कि भैया आप 90 मिनट्स का एक गेम लीजिए, है ना। इस 90 मिनट के गेम के अंतर्गत आप देख सकते हैं इस प्रकार से दो आपको यहां पर आ, आ, पाले आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। एक जो है सपोज ये इंडिया साइड का हो जाएगा और ये तुम्हारा कौन सा कुवैत के लिए हो जाएगा, ठीक है। इनसे कहा जाता है कि भाई आप 90 मिनट्स का एक गेम खेलिए। इस 90 मिनट के गेम में दो हाफ रहेंगे आपके, कितने कितने मिनट के, 45 मिनट और यहां पर फिर से 45 मिनट, जिसको इसको फर्स्ट हाफ बोलते हैं और इसको हम लोग सेकंड हाफ कहते हैं। अब इन दोनों हाफ को मिलाकर जो फाइनल फिगर होता है, जैसे मान लेते हैं कि भारत ने दो गोल किए होते और इन्होंने एक गोल किए होते तो डायरेक्टली विजेता घोषित कर दिया जाता। बट चूंकि स्थिति कैसी थी कि भारत भी एक गोल के साथ था और कुवैत भी एक गोल के साथ था, तो इन्होंने बोला कि भैया आप जो है अतिरिक्त समय लीजिए।
इनको जो है एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है। एक्स्ट्रा टाइम में भी यदि वो गोल ना कर पाए तो एक टर्म्स आता है जिसको हम लोग जानते हैं पेनाल्टी शूटआउट, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसी का उपयोग करते हुए हाल ही में अभी जो वर्ल्ड कप हुआ था 2022 में, है ना, तो पेनाल्टी शूटआउट में फिर जो टीम जीती थी, कौन सी टीम थी जी, याद रखना अर्जेंटीना। तो अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच हुआ था पेनाल्टी शूटआउट। वैसे यहां पर हुआ आपका इंडिया और कुवैत के बीच पेनाल्टी शूटआउट। क्या होता है सर पेनाल्टी शूटआउट में, जरा बताइए तब हम जाने। आइए बताते हैं आपको। पेनाल्टी शूटआउट के अंतर्गत यह कहा जाता है, मान लेते हैं ये इंडिया के लिए वन टू थ्री फोर फाइव और इधर आपका कुवैत के लिए one two three four five. India को कहा जाएगा कि भैया आप जो है आइए वन गोल करिए, कुवैत से कहा जाएगा आप एक गोल करिए, इनसे कहा जाएगा आप एक गोल करिए, इनसे कहा जाएगा। मतलब यहां पर एक पॉइंट होता है, याद रखना है ना, आप यहां पर देखिएगा एक बार नजर डालिएगा, ये पॉइंट होता है जिसको हम लोग पेनाल्टी स्पॉट के रूप में हम जानते हैं। तो पेनाल्टी स्पॉट से यहां पर मान लेते हैं इंडिया का कोई खिलाड़ी आया, भारत का कोई खिलाड़ी यहां से गोल दागेगा और यहां पर कुवैत का जो क्षेत्र रक्षक या फिर यूं कहे जो गोलकीपर होगा, एक्चुअली इनको हम गोलकीपर के रूप में जानते हैं, तो जो गोलकीपर होगा वो क्या करेगा, इसको बचाव करेगा। कोई यहां पे बीच में नहीं आएगा, इंडिया का खिलाड़ी गोल दागेगा और ये आपका बचाव करेगा। अगर इन्होंने गोल दाग दिया तो एक पॉइंट गिना जाएगा और अगर गोल नहीं दाग पाए इंडिया के खिलाड़ी तो उसको हम जीरो मान के चलेंगे। सेम किसके साथ होगा, जब एक मौका इनको मिलेगा फिर दूसरा मौका किसको दिया जाएगा, आपको कुवैत की टीम को दिया जाएगा। कुवैत का खिलाड़ी यहां पर आएगा और यहां पर इंडिया का गोलकीपर रहेगा, है ना। जो संधू साहब थे उनका काफी ज्यादा यहां पर प्रशंसा भी करी जा रही क्योंकि उन्होंने अंतिम जो गोल है उसको रोका। ये क्या है मैं आपको अभी बताऊंगा, ठीक है। तो यहां पर इंडिया का गोलकीपर इसको रोकेगा और कुवैत का खिलाड़ी यहां पर गोल दागेगा। तो इस प्रकार से इनको जो बारी बारी से मौके दिए जाएंगे, टोटल पांच मौके मिलेंगे। तो यहां पर क्या हुआ, इंडिया को कितने मौके मिले, पांच मौके मिले। कुवैत को कितने मौके मिले, कुवैत को भी पांच मौके मिले। इसमें तो पांच मौके में से इंडिया ने चार बार गोल किया, कुवैत ने भी क्या किया, चार बार गोल किया। अब कैसे हो गया, इनकी बराबरी हो गई फोर और फोर की। ध्यान से देखते रहिएगा क्योंकि सिर्फ पेनाल्टी शूटआउट के भरोसे हम नहीं बैठे थे, सिर्फ पेनाल्टी शूटआउट, क्योंकि आपने हेडिंग में देखा ना Sudden Death, आपने देखा होगा टाइटल में लिखा था Sudden Death क्या होता है, तो मैं आपको बताने जा रहा हूं क्योंकि यदि आप Mains लिखने वाले हैं, Mains के यदि विद्यार्थी हैं, तो यहां पर प्रश्न आ सकता है कि Sudden Death क्या होता है, इससे आप क्या समझते हैं, क्योंकि penalty corner, penalty shootout already आप लोगों को पूछा गया है। और पेनाल्टी शूटआउट, पेनाल्टी कॉर्नर में दोनों में डिफरेंस मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया भी था, उस वीडियो को आप जाके जरूर देखिएगा। जब Mains टेस्ट सीरीज का हमारा एक प्रोग्राम चल रहा था तो यूट्यूब में ऑलरेडी डला हुआ है, penalty kick and penalty shootout आप लिखेंगे बाय तरुण सर तो आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहां पर क्या हुआ कि चार और चार के अंतर से दोनों क्या हो गया, फिर से बराबरी पर आ गए। अब समस्या बड़ी कि भाई कैसे करें, दोनों ने समान गोल किया, अब जब भी ऐसी स्थिति आती है तो कहा जाता है कि भैया ठीक है, आपने पांच किए, आपने भी पांच किए, अब हम एक काम करेंगे, अब हम दोनों को बराबर बराबर से मौका देते जाएंगे और अब की बार जो भी गोल करेगा, मान लेते हैं अब इंडिया को मौका दिया गया, इंडिया ने गोल कर लिया, अब कुवैत को मौका देंगे, कुवैत ने भी गोल कर लिया, फिर बराबर पे आ गए, पांच पांच पे आ गए। तो ऐसा तब तक चलते रहेगा जब तक कोई एक टीम गोल ना कर पाए। ध्यान से समझना, एक ही बार मौका नहीं दिया जाएगा, ये तब तक चलेगा ये सीरीज, तब तक ही चलेगी ये श्रृंखला, तब तक चलेगा ये मैच जब तक कोई एक टीम जो रहेगा वो गोल ना कर पाए। अब क्या हुआ, मान लेते हैं इंडिया को मौका दिया, इंडिया ने गोल किया, कुवैत ने गोल कर दिया। अब यहां पर हम फिर आते हैं, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इंडिया गोल नहीं कर पाया, ध्यान से समझना, इंडिया गोल नहीं कर पाया, ठीक। अब आप बोलोगे सर तो क्या ऐसे में कुवैत को विजेता घोषित कर देंगे? नहीं, कुवैत को भी कहा जाएगा कि भैया आप भी तो करिए। अब मान लेते कुवैत ने गोल कर दिया होता तो यहीं से कुवैत को क्या बोल देते कि भैया तुम बन गए विनर, क्योंकि ओवरऑल में तुम्हारे गोल अब ज्यादा पड़ गए। बट यदि कुवैत यहां पर गोल नहीं कर पाता, ध्यान से समझना, अगर कुवैत यहां पर गोल नहीं कर पाता तो फिर से कहा जाता है कि अरे यार तुम तो गोल नहीं कर पाए, आइए अब इंडिया को फिर मौका दिया जाएगा कि इंडिया भैया तुम फिर से गोल करो, ठीक है। तो इस प्रकार से यह मौका दिया जाता है और तब तक दिया जाता है जब तक कोई एक टीम का जो पलड़ा है वो भारी ना हो जाए, मतलब इक्वल अंक पर आके रुक जाता है। उसके बाद एक एक चांसेस दिया जाता है दोनों टीम को फिर से, और उन चांसेस में अगर दोनों टीम ने गोल कर दिए तो चांसेस फिर आगे बढ़ेगा, या दोनों टीम गोल नहीं कर पाई तो उस चांस को फिर आगे बढ़ाया जाता है। और इसमें देखा जाता है कि फिर इसीलिए इसको बोला गया Sudden Death. सडन का मतलब होता है अब जो भी टीम एक गोल कर दी इसका मतलब वही क्या बन गया, विनर बन गया। यहां पर वैसा नहीं रहता, यहां पर आपको पांच मौके मिलते हैं, लेकिन इसमें भी एक एक्सेप्शन है, याद रखना, यहां पर भी कई बार पांच मौके नहीं खेले जाते। कैसे, मैं आपको बता रहा हूं। मान लेते हैं इंडिया ने कितने गोल किए, सबसे पहले मान लेते हैं कि इंडिया ने यहां पर गोल किया, कुवैत गोल नहीं कर पाई, भारत ने फिर गोल किया, कुवैत फिर गोल नहीं कर पाई। अब यदि भारत ने यहां पर गोल कर लिया, ध्यान से समझिएगा, भारत ने यहां पर गोल कर लिया और अब अगली बार अगर कुवैत गोल नहीं कर पा रही है, मतलब तीसरे बार में अगर ये चूक गई तो सीधा सीधा भारत जो है वो विनर कहलाएगा यहां पर थ्री जीरो, याद रखिएगा। थ्री जीरो मेन नहीं होगा, मतलब इसको कुछ इस प्रकार से लिखा जाता है जैसे कि एक और एक इसका मुख्य था और ब्रैकेट फिर हम इसको लिखेंगे थ्री जीरो। जैसे यहां पर जो हुआ उसको हमने लिखा था वन और वन, फिर ब्रैकेट में लिखा गया फाइव और फोर, ठीक है, याद रखना। तो वन वन का मतलब क्या है कि वन वन जो है ये मुख्य गेम का हिस्सा था और फाइव और जो फोर है ये गेम के बाद का, जिसको पेनाल्टी शूटआउट और पेनाल्टी शूटआउट के बाद हमने Sudden Death के रूप में यहां पर जाना, ठीक है। तो इस प्रकार से यहां पर ये जो गेम है वो फिनिश हुआ है और भारत जो है वो नौवीं बार चैंपियन बना है बेटा, याद रखना। कौन से टाइम बना है भारत ने टाइटल जो लिया है वो 9th टाइम है ना। उन्नीस सौ तिरानवे, नाइनटीन 1903 में इसको शुरुआत करी गई थी, उस समय भी भारत चैंपियन बना था, जब इसका जो होस्ट जो नेशन था वो हमारा पड़ोसी पाकिस्तान था। इंडिया ने 2023 में होस्ट किया, 2023 इंडिया के द्वारा होस्ट किया गया और इसका भी चैंपियन इंडिया बना। याद रखना बेंगलुरु में यह मैच का आयोजन किया गया था। प्रश्न कई बार पूछा जाता है कि फाइनल कहां पर खेला गया, तो फाइनल जो है तुम्हारा बेंगलुरु में खेला गया। सुनील छेत्री से संबंधित तथ्य मैंने ऑलरेडी को करंट अफेयर की क्लासेस में बताई है, क्योंकि हमारा जो वीकली करंट अफेयर जो होता है वो हर शनिवार, याद रखिएगा, हर सैटरडे दोपहर 12 बजे 12 पीएम लाइव होता है, है ना। और इसमें मैंने सुनील छेत्री से संबंधित इंडिया की फीफा रैंकिंग जो कि ऑलरेडी है ना 100 तक पहुंच चुकी है, इनके बारे में मैंने ऑलरेडी आप लोगों को स्टोरीज वो है जो बताई थी। अधिक जानकारी के लिए आप उस वीडियो को देख सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हमारे विभिन्न कोर्सेज भी यहाँ पर रनिंग है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नीचे यहाँ पर दिया जा रहा है, आप चाहें तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और हर शनिवार को दोपहर 12 बजे लाइव आप जरूर जुड़िएगा करंट अफेयर की वीकली क्लासेस में, है ना। और उम्मीद करता हूं कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी को यहां पर समझ आई होंगी, आप सभी संतुष्ट होंगे। आप यदि संतुष्ट हैं तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करिएगा। कैसे लगा ये वीडियो, किसी और ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पर यदि आप वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए। मिलेंगे हम ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक बने रहिए Competition Community के संग। थैंक यू सो मच, जय हिंद। अब करंट अफेयर्स की तैयारी होगी और भी आसान, क्योंकि जितने भी विद्यार्थी हो, चाहे आप किसी भी कोचिंग से क्यों ना हो, आप बिल्कुल निःशुल्क हमारे संस्था पर आकर पढ़ सकते हैं ऑफलाइन, बिल्कुल फ्री। समय होगा शाम को 5 बजे माह के प्रत्येक दूसरे शनिवार को, और जगह होगा Competition Community, Mangla Chowk, Bilaspur. Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।